नमस्कार दोस्तों पेट पूजा रेसिपीज में मैं पूजा एक बाफिर से आपका स्वागत करती हूँ आज हुम बना रहे हैं व्रत में खाने वाली विशेश साबूदानी की खीर प्रेशर कूकर में ये खीर बहुत ही स्वादिष्ट और सुपाच्चे होती है इसलिए छे महीने से दो साल तक के छोटे शिशुओं के लिए भी ये एक बहुत ही अच्छा infant food है तो आप चाहें तो अपने घर के छोटे बच्चों के लिए भी बिल्कुल दो मिनिट में ये खीर तयार करके उन्हें जटपट खिला सकते हैं इस तरह से बनाने से आप देखेंगे कि इसकी स्वाद और टेक्स्चर में बिल्कुल भी फर्क नहीं आएगा और साथ ही प्रेशर कुकर में पकाने से समय और गैस की बचत भी होगी अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए इसे बनाने के लिए मैंने ये आधी कटोरी साबुदाना लिया है मात्रा में ये 100 ग्राम साबुदाना है इसे हम सबसे पहले 3-4 बार साफ पानी से अच्छे से धो के साफ कर लेंगे ये देखिए इस तरह से साबुदाने को हम अच्छे से धो के इसका सारा पानी तार के हम इस तरह से निकाल लेंगे और ऐसे ही हम इसे दो तीन बार और धोके साबुदाने को बिल्कुल साफ कर लेंगे ये देखे इस तरह से धोने से इसमें कोई भी इंप्यॉरिटी या गंदगी है तो वो बहार निकल आएगी तो ये हमारा साबुदाना इस तरह से हमने धो लिया है अब हम इसे एक बड़े बोल में ट्रांसफर करके भीगो देते हैं ये देखे साबुदाना पानी में इतना भीगा रहे आप मात्रा देख रहे हैं पानी की बस इतना पानी हमें डालना है ज्यादा पानी ने डालेंगे वरना साबुदाना गल जाएगा हमारा तो हमें इतना पानी डालके इसे तीन से चार घंटे के लिए ढखके रख देना है तीन घंटे हो गए हैं यह देखिए साबू दाना हमारा बिल्कुल फूल के तयार है और इसका दाना बिल्कुल खिला खिला है पर यह इस तरह से गल के पूरी तरह से मैश हो रहा है तो साबूदाने हमारे भीग के बिल्कुल रेडी हैं अब हम गैस पे कुकर चड़ा लेते हैं इस प्रेशर कुकर में मैंने आधा लीटर दूद डाल लिया है 100 ग्राम साबूदाने में आधा लीटर दूद हमारा लग जाएगा इस दूद को हमने गरम होने के लिए चड़ा दिया है और अब हम इसमें एक बॉयल आने का इंतसार कर रहे हैं ये देखिए दूद में बॉयल आ गया है एक बार इस तरह से हम कर्ची चला के दूद को हिला लेते हैं यहां हमें दूद को गाड़ा करके रिड्यूस करने की ज़रुरत नहीं है क्योंकि हम इसे कुकर में पका रहे हैं तो यहां हमारे समय और इंधन दोनों की बचट हो रही है इस तरह से जब एक उबाल पूरी तरह से हमारे दूद में आ जाएगा तो हम भीगे हुए साबुदाने इसमें एड़ कर देंगे तो यह मैंने इसमें आधा बोल साबुदाना एड़ कर दिया है सारा साबूदाना इस तरह से एड़ करके हम एक बार कर्ची से दूद और साबूदाने को हिला के मिक्स कर लेंगे ये देखिए साबूदाना अभी कच्चा है तो सफेद रंग का है और इसके पक जाने पर आप देखिएगा इसका रंग बिल्कुल मोतियों के दानी की तरह अलग हो जाएगा तो साबूदाने को हमने हिला लिया है एक बार बॉइल हमारे दूद में आ गया है अब हम इस कुकर का धकन लगा देते हैं और इसको धीमी आज पर हमें पकाना है आज मैंने बिल्कुल धीमे कर दी है और अब हम इसे एक सीटी आने तक पका लेंगे दीमियाज पर हमारे खीर में एक सीटी आ गई है हमें इस समय स्टीम के थंड़े होने का इंतजार करना है और पूरी तरह से थंड़ा होने के बाद ही हम कुकर खोलेंगे स्टीम हमारे कुकर की पूरी तरह से ठंडी हो गई है अब हम ढकन खोल के खीर को चेक कर लेते हैं जी हाँ, देखिए खीर हमारी पक के बिल्कुल तैयार हो गई है जैसा मैंने वीडियो के शुरुवात में कहा था कि साबुदाना पकने के बाद ट्रांस्परेंट होके उपर आ जाएगा तो देखिए बिल्कुल वैसा ही मोतियों के दाने की तरह साबुदाना फूल के उपर आ गया है और जो सफेद साबुदाना था वो ट्रांस्परेंट हो गया है खीर हमारी बहुत ही अच्छी गाड़ी हो गई है और देखिये इसमें बिलकुल भी टाइम और गैस हमारा नहीं लगा है अब हम इसमें आधा कटोरी चीनी डाल रहे हैं चीनी और साबुदाना का रेशो ये है कि मैंने जिस कटोरी से साबुदाना ना पथा उसी कटोरी से मैं चीनी डाल रही हूँ, ये आप अपने स्वात के अनुसार चीनी कम या ज्यादा भी कर सकते हैं पर मेरे अनुसार 1 to 1 का रेशो सही रहता है तो आधी कटोरी हमने साबुदाना लिया था और आधी ही कटोरी हम इसमें चीनी डाल रहे हैं चीनी को भी हम अच्छे से हिला के इसमें घोल लेते हैं और चीनी को पूरी तरह से मेल्ट होने तक हम इस खीर को मध्यमाच पे पका रहे हैं इसी समय हम इसमें डाल देंगे 3-4 इलाइची को कूट के उन इलाइचीयों के दाने आप चाहें तो इलाइची एसंस भी डाल सकते हैं मैं यहां 4 इलाइची कूट के उसके दरदरे कुटे हुए दाने इसमें एड़ कर रही हूँ इनको भी हम इसमें मिक्स कर लेते हैं इससे बहुत अच्छा स्वाद और खुश्बू खीर में आती है और यह खीर वरत में खाने के लिए बहुत ही अच्छी है तो जब भी आपको प्वास में भूख लगे आप बिलकुल इसी तरह से खीर बनाएं और इसमें एक बात का ध्यान रखें कि आप सिर्फ एक ही सीटी लगाएं अगर आप ज़्यादा सीटी लगाएंगे तो साबू दाना हमारा गल जाएगा यह देखिए खीर हमारी पूरी तरह से बन गई है चीनी इसमें मेल्ट हो गई एक बार बीच में हम कर्ची चला लेते हैं क्योंकि यह खीर कई बार बीच में लग जाती है तो केसर भी हमने एड कर दिया है हमारी खीर बन के बिल्कुल तयार है इसमें हम लंबे-लंबे कटे हुए बादाम के टुक्रे डाल देते हैं आप अपने पसंद के कोई भी ड्राइफरूट डाल सकते हैं बादाम, चिरोंजी, काजू जो ड्राइफरूट आपको पसंद हो आप इसमें एड कर दीजिए हमारी गर्मा-गरम खीर को मैंने कटोरी में निकाल लिया है और केसर के लच्छी और बादाम की कत्रनों से गार्निश किया है आप चाहें तो इसे फ्रिज में चिल करके खा सकते हैं या इसी तरह से गर्मा-गरम इसका आनंद उठाएं अगर आपको इस रासपी पसंद आए हो तो वीडियो के नीचे का लाज सब्सक्राइब बटन दबाके मेरे चैनल को तुरन सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को सबस्क्राइब करने से आपको नई रेसिपी और किचन टिप्स सबसे पहले मिला करेंगे मेरी इस रेसिपी को जादा से जादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें मुझे आपके कमेंस का हमेशा इंतजार रहेगा और इसी तरह अच्छा खाना बनाते रहें